हळ्लो स्ट्टिरेंट्स, आज अगो वेडियों मा क्वेशन लքगोशु मैले,았reen tharan dynamics Ideal क्तिक्युक्षुन को प्रोब्लम कुश्यन दी माले डिस्प्ले मादेखी रागाशू जुन कुश्यन मादेखोसा हमला टू वेसल्स जसको क्यापासिटेची वान लीटर रद दुईटेल आई येउटा नेगलीजीबल बोलूम बाखो येउटा टीबले कनेट गरेगोशा मैली फिघर मापने ड्राग अरेगाशू जा वेसल ए और बाल्ब ए र अरको वेसल बी याने दुईटा बाल्ब सल जुन ची आइटेटनिकल छा ये दुईटा लाईची कनेक्ट गरेगो रहीशा स्माल पाइप को थुरू बाड़ जास माची भोलूम ब अब दी एर नेगलीजीबल छा अरे दुईटा मा कन्टेन बाको टोटल ग्यास को मास 3.42 इन्टो 10 दुदी पार माइनेस फो केजीश र दुईटा मा फिल्गारेको ग्यास रहीशा इलियम प्रेशर देगो सा आमला 800 mmHg र टेमप्रेचर रहीशा 27 डिग्री सेल्चियस कुशन मा सुदेगो सा आमला ग्यास कंस्ठांट का वालू निकाल बन रशो तो इस्तो कुशन आमी कसरी सल्व बने अईली इनिशियली यो दुटी इस बेशल मा भखो ग्यास आइडेंटिकल कंडिशन मा सुदेश इसमा बने एरे बने इसको बने बोलूम 1 लिटर 1 लिटर मीन्स 1 इंटो 10 ती पार माइनेस 3 मिटर क्योब इसको बने बोलूम इक्वाल इसमा ग्यासको प्रेशर 800 MbHg चा बने सेकेंड सिलिनर आपने इक्वाल प्रेशर इसमा ग्यासको टेंबरेचर 27 डिगरी सेल्चिस देट इस 300 Kelvin चा बने और गोम बने सेम सेम ग्यास पने फिल गरेगा चा दुटे मा इलियम पने चा बने अब यू सिलिनर मा क्यासको जती मास उंचा S5 बने तेतिने मास उंचा वनि पेशिदोईटा आइडेंटिकल कांडिशन मा सेम ग्यास ला आमलेर केपड गरेगा सो बने यो दोईटा मा ग्यासको मास पनी इक्वाल होंतरुँच तीस बने S5 बनी मास M चा बने इसको बने मास A m उनू परू अपो फर्स्ट में आमें निकालने यो इच सिलिंडर मां कण्टेण मांको मास काती इच सिलिंडर मां मांको मास निकालनु परू बने टोटल गरा ग्यास को मास स 8.42 इंटो 10 को बार मायनिस 4KG दिसवे, इज़ सिलिंडर मां कंटेनुने मास बनेगो तो यो टोटल मास को हाफ उन्च किने वन यो ट्यूब मां वाको ग्यास को मास लायता आमले नेगलेड वरे गुषों यो कन्डिशन मां मास आफ ग्यास इन इज़ सिलिंडर निकालनों बहर बने उदरोंच टोटल मास को हाफ, एसमा हाफ, एसमा हाफ गवार टोटल वागो सा 3.42 इंटो 10 को पावर माइनस 4 केची थिसवे अईलेगो लागी मास अब ग्यास इंद इस सिलिंडर निकालन पार वबने 3.42 इंटो 10 को पावर माइनस 4 बाई 2 दो रिशा जोसको वैलु आयो 1.71 इंटो 10 को पावर माइनस 4 केची उन्तो रिशा अब आमले एती वैलूस कुणी सिलिंडर मा कंडेनोंने ग्यास को मास निकाली पाशी अब ग्यास कस्टाण निकालन सक्षों फर्स्ट कोईशन को सोलुशन मा एरे हुआने हमलाई कुणी एउटा ग्यास सिलिंडर लिने ए और वी जुन निदा पने हुँँँछ ग्यास को बोलूम सा 1 इंटो 10 को पावर माइनस 3 मीटर क्यो प्रिशर सक्यास को 800 mmHg एला आमले मास को टम्मा निकालनों सो बाने ता SI यूनिट मा कंबर्जन गरनों परो तिसवे एलाई SI मा प्रिशर को SI यूनिट बाने को न्यूटन पर मीटर स्क्वार मा ला आनो परो बाने mmHg लाई किये गरने पोईले यूजून गीवन बालू से mmHg एलाई 760 ले डिवाइड गादे यूजान छ एटियम मा रजून एटियम को बालू लाई 1.01 इंटो 10 को पावर 5 ले मल्टिप्लाई गरियू मने यूज चेंज उन्चा पास्कल मा 1.03 इंटो 10 तुदी पावर 5 पास्कल आया हमले यू सिलिंडर और यू सिलिंडर मा आउने ग्यास को प्रेशर बर निकाली हो एगेन अब आमला टेम्प्रेशर देगोशा 300 केल्वीन रा मास अन्दी इस सिलिंडर आमला देगोशा 1.71 इंटो 10 को पावर माइनस 4 केजी बने अब आमले पढ़ेको फर्मुलाच जासी आइडियल ग्यास एक्विशन इन टम्स आफ मास निकाली बने पीवी इकोल टो एमाट बने एक्विशन आमला थाच यहां बड़ा आर को बैलो निकालने इसलाइस सॉल बरी बने आमले आर को बैलो निकालना सक्तो रोईचों PV by MT प्रेशर सोयले ग्यास को 1.063 इंटो 10 to the power 5 बोलूम अब धी ग्यास स 1 इंटो 10 to the power minus 3 मास स ग्यास को 1.71 इंटो 10 to the power minus 4 इंटो टेम्परेचर स 300 Kelvin 27 degree Celsius यह सपपए वालूला है सॉल्वो आरे बने आर को वालू आँछा 2072.43 उनिट हुँँचा जूल प्वार केजी प्वार केल्विन PV को उनिट हुँचा जूल यह मास लेकोशा आमले केजी ते बरो प्वार केजी रा टेम्परेचर स प्वार केल्विन मा हामले ग्यास कंस्टेंड आपदी गीवन इलियम ग्यास निकालियू 2072.43 जूल पर केजी पर केल्विन हामले फर्स्ट पार्ट कॉम्प्रेट करियू अब सेकेंड पार्ट मा मुग गरू सेकेंड कुश्ण सॉल वार नाकला आगी हामला वनेको सवब यो दुइटा वेसल्स मा योटा वेसललाईची आमले 0 डिगरी सेल्सीयस मा रा एनादर वेसललाई 100 डिगरी सेल्सीयस मा राखियू वाने फाइनल प्रेशर कती उन्छ रेसमा आमले इटले गता खेरी यो वेसल को बोलूम को चेंजलाईची नेगलेट गरे करोईशा, अन्चेंज बाने यह देगोशा अब आमले case 2 और question number 2 solve बार्ना को लागी each bulb को लागी separately solve बार्ना बार्शा किना बाने initially दोईटे bulb तो identical condition मात्यो तर अईले ये दोईटा को temperature difference भायो बाने या के change उना सक्सो ला ये लायर ने मले सबोज रब बाल्ब एलाए 0 degree Celsius that is 273 Kelvin मा प्लेश्ट करेचु रब बाल्ब वीलाए 100 degree Celsius और 373 Kelvin मा प्लेश्ट करेवाने अब फस्ट मा याने रहर यो बैसल मा जून इनिशियली ग्यास 27 degree Celsius मा थियो अईले 100 degree Celsius सम्मापक दाखेरी अब यू ग्यास एकस्पाड होँच एकस्पांड वाको ग्यास यू ट्यूब को थ्रूबड अब आउंच वेसल ऊ-ोल ए मने किना वने ऐस माआ ग्यासको प्रेशर लो शा due to having the low temperature ऐस माआ ग्यासको टेमप्रेशर लो शा प्रेशर लो शा एसको temperature increase हुनु बनेक एसको pressure increase हुनु रा gas को movement बनेको जोईलेपनि high-pressure देखी low-pressure मा जाने बढ़ा अब gas B vessel देखी transport हुएँ ठालद रोई चै A बनने vessel मा रा कतीखेर समझ transport हुएँच बन्ता हैरी जतीखेर यो B बनने vessel बढ़ा ट्रास्पर्ड वाको ग्यास ले दुई तिर्याको प्रेशार इक्वाल बनो दैना तेती खेरा समत्रे ग्यास को मुवमेंट होदर होईशा रहा जती खेरा सी या बड़ा आको ग्यास को मुवमेंट ले गता खेरी यो दुई टा वेसल को प्रेशार इक्वाल होँचा इक्वा वर्ड ग्यास ट्रास्परड गरद रोई श त्यो वेसल माँ जाजी टेम्परेचर लोई श अब इनिशियलनी दूटेको मास तो इक्वाल थो एस मबनी मास S M अबनी मास M तरह अजलेची एसको मास अब ट्रास्परड वारा ए तीरे आखो श बनी अब एसको मास तो इक्वाल हुदे ना अब एसमा सपोज रा मास फाइनली जती हेरा ग्यास को मूमेंट इस्ट बोंज तेती हेरा M1 रा अरको वेसल मा ग्यास को मास M2 सारे यो दोटालाई सल्वा रखलागी सी हामले अब वेसल A रा वेसल B को लागी विन्दा विन्दे डाटा लेकन थालने फार वेसल A ग्यास को मास M1 फाइनली ग्यास को मास M1 इसमा ग्यास को टेम्परेचर कती सावब ना खेरी जीरो डिगरी सेल्सियस मा प्लेस करेको सावब वा ढ़िफिए यू सिलिंडर माँ भंगो ग्यास को टेम्पृचर 273 ल्विण ऐस माँ ग्यास को बोलूम अंचेंज होदए ना बनी फैसी यू बल्ग को भंगो बोलूम भंगो फिर अब आमला थाच यो ग्यास बेशल सरु कनेक्टेट वागो सबने फाइनल मा पनी यो दुईटा बेशल ले सियर गरे प्रेशर ते युटे हुँँच किना बने यां बड़ा ट्रासपर्ड वाको ग्यास ले गरता खेरी 2-3 को प्रेशर एकोवाल वळणो सब्सपच करा बोद सिलिनर मा कांटेनट वाको ग्यास को प्रेशर ची पी ने चा यो फाइनल प्रेशर पनी P ने शा जून प्रेशर ची आमले क्याल्कुलेट गर नो शा रा यूग हिलियम ग्यास को ग्यास कंस्टांट पने आमले निकाली शाएगो शागाडी को लागी शाल्व भार रा 2072.43 Joule per Kg per Kelvin छा बने अब आमले यू A बने वेसल मा कंटेन बाको ग्यास को मास निकालना को लागी ए एकोईशन बड़ा सल्व भार सों जाहाचे आमले M इकोड़ो लेखना सक्षों P V by R into T अब आमले प्रेशर ला मैले P ने शापपजगार एगोशु तरा मैले ए रावीको लागी सल्व भार नो पर मने मैले P1 B1 by R त सेम होचा ग्यास कस्ट्रेंड बाई T1 मने लेखें अब प्रेशर को वैल्लू आमले गोश सिलिंडर को लागी फाइनल प्रेशर पी ने सापजगार एगोशुमन मैले पी ने छोडे इन्टु वोलूम शा सिलिंडर मा ग्यास को वोलूम 1 इंटु 10 दिपार माइनस 3 by ग्यास कंस्ट्रेंड काला एगोशा 2072.43 इन्टु बार बने M को वैल्लू आम उधरोईशा जला मले इन्टिकेट करे M1 ले फर्स्ट वेसल को लागी ग्यास को मास विच इस एक्वाल टु 1.767 इन्टु 10 दिपार माइनस 9P उधरोईशा सिमिलारली अब वेसल बी को लागी लेखने फार वेसल बी को लागी एरा वेसल बी ग्यास को बोलूम तो एक्वाल नहीं उँचा किना मने यो कनिशन अपनी ग्यास ले उक्कूपाइट गरनेको बोलूम बने तो सिलिंडर को बोलूम और वेसल को बोलूम जसको वैलू टेंप्रेशा से वालूम बी टु को वैलूमम बनी 1.10 को पार माइनस 3 मिटर क्यूब न वाइ वान लीटर ग्यास को प्रेशर पी ने से शको लागी पनी किना वने फाइनल प्रेशर कनेक्टेड वेशल मा इक्वाल होंच ये थिखेर ग्यास को टेम्परेचर शो यो सिलिंडर मा 373 केल्वीन रा इसको लागी पनी ग्यास कंस्टेंट ता सेम भाई आला जोसको वालू सो 2072.43 Joule प्वार केजी प्वार केल्वीन ये शोपए वालू बाड़ा फाइनल मा ये वेशल बित्र कंटेन होंगे ग्यास को मास M2 निकालनो पार हो बाने फेरी माथिको एककेशन बड़ा एर लेगने जानाची M2 एक्वाल टू P2 V2 बाई R इन्टू T2 उन्दर रहिशा वालू सब्सुट गारा एरम काती आउन्दर रहिशा P2 ला अमोले P ने सपोज गारेगशा V2 सो 1 इन्टू 10 को पार माइनस 3 R बाने को अमने लेको 2072.43 रट टेमप्रेचर सो 373 केल्विन यो सब बालू सब्सुट बार बाने M2 को बालू आउन्दर रहिशा 1.2936 इन्टू 10 तो दी पार माइनस 9P आयो यो P बाने को प्रेशर अब फाइनल्ली वेसल एर वेसल बीमा उने ग्यास को मास निकाली हूँ बाने अब आमला यो सिस्टम बाने को दो क्लोस सिस्टम वो येस वड़ा ग्यास बाने को मुमेंड बाने को ये उटा देखी अर्कमा गकुषा तर ओबराल सिस्टम सोड़े रहता ग्यास गकुषाई न तिसवाए अब फाइनल मा यो दो इटा सिलिंडर मा उने नेट ग्यास को मास जोड़नु बाने शुरू मा आमले जती लेकोषा तेशंग एकको आलूनु बारो इनिशियली आमले मास लेकोथियों 3.42 इंटो 10 को पावर माइनस 4 केजी सबाने अब फाइनलले यो A वेसल रा B वेसल मा कंटेनवाखो नेट ग्यास को मास भन इकको आलूनू बार्षा फाइनल मास अब दाग्यास इन वेसल अब बारो न इकको आलूनू बादरो इसांग 3.42 इंटो 10 को पावर माइनस 5 संग अब इस पड़ आम ले M1 रे M2 को वालू ले पूट गरूं जान सी M1 को वालू आम ले निकाल लेगोशा P को टम्मा 9P प्लस सेकेंड सिलिंडर B मा कंटेनुने ग्यास को मास निकाल लेगोशा इन टर्म्स अब P जसको वालूशा 1.2936 1.2936 into 10 to the power minus 9P P means final pressure of the gas which is equal to 3.42 into 10 to the power minus 4 आयो और यहला आम ले स्वाल वालूर यहरी माने यह दुटाब आलला फर्समा एड़ गर a score result answer 3.06 into 10 to the power minus 9P which is equal to 3.42 into 10 to the power minus 4 therefore final pressure of the gas P equal to 3.42 into 10 to the power minus 4 divide by 3.06 into 10 to the power minus 9 solver and result in value आयो 1 1 1 7 6 4.7 पासकत किना बने आमले result निकाले कोशों SI मा अब आमले answer final answer यहती ने छोड़दा बने होंच तरा आमरू book मासी देखो answer MFHG में देखो होंच यहती हेरा conversion गर्ना कलागी first मा प्रेस्टन कर्मजन गर्ना unit थाचा आमलाई यह जुन गीवन वालू छ पासकल मा यहलाई 1.01 into 10 to the power 5 ले डिवाइड गर्ये बने यह कनबड होंच एटियम मा रह यह जुन गीवन आयो यहलाई एगेन मयले 1 एटियम को गीवन इन MFHG ले मल्टिपलाई गर्ये बने कनबर्जन होंच MFHG मा तिसवाई यह गीवन आका साग एटियम मा रह यहलाई सी मयले 760 ले डिवाइड गर्ये बने विच इज दा भाल्यू आफ 1 एटियम इन MFHG यह रिजल्टेन आम्रो एंचर आउदर इशा MFHG मा जलाई सल्वार है रहूम बाल्यू आउशा 841 MFHG